नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। JDU नेता और केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह पटना पहुंच चुके हैं और वो अपने बयानों के जरिए साफ झलक रहा है कि वो बताने की कोशिश कर रहे हैं या खुद ये एहसास हो जा रहा है कि अगर जेडीयू में नीतीश कुमार के बाद किसी का कद है तो वो आरसीपी सिंह है। और बड़े आत्मविश्वास से पत्रकारों का सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि वो लंबे वक्त से संगठन में रहे हैं, इसलिए जब आज उनका नेता केंद्रीय मंत्री बन गया है तब ये लोग खुशी का इजहार करने आए हैं और ये देखकर उनको भी अच्छा लग रहा है। बता दें कि आरसीपी सिंह का पक्की पकड़ जो है वो संगठन में पहले से रहा है। जब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर नहीं थे उसके पहले से भी सालों से संगठन का काम देखते रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं आप पहले खुद सुन लीजिए।
की राजधानी है तो यहाँ तो आते ही रहते हैं, लेकिन हाँ मंत्री बनने के बाद पहली बार आए, हमारे सारे कार्यकर्ता उत्साहित हैं तो निश्चित रूप से हमको भी उत्साह है।
स्वागत के लिए काफी कार्यकर्ता पहुंचे हुए हैं।
तो हमारा तो संगठन के हम आदमी हैं, तो हमारे तो सब संगठन के साथी हैं, उनको लगता है वो सब मंत्री बन गए तो आया है।
चिराग पासवान ने कहा है, चिराग पासवान।
जवाब देंगे, अरे उनको जो बोलना है बोलने दीजिए,
प्राथमिकता क्या रहेगी?
चलो ना बोलेंगे उस पर।
तो आपने सुना आरसीपी सिंह कह रहे हैं कि जो संगठन के लोग हैं, कार्यकर्ता हैं, उनमें खुशी है कि आरसीपी सिंह अब मंत्री बन गए हैं। आपको बता दें कि लगातार आरसीपी सिंह ये दावा कर रहे हैं कि जेडीयू में नीतीश कुमार के बाद उनका सबसे बड़ा कद है। और बता दें कि दिल्ली से जब वो पटना के लिए चले थे तो पहला बयान दिया था कि जेडीयू के अंदर सिर्फ नेता नीतीश कुमार हैं, यानी वो ललन सिंह को और उपेंद्र सिंह कुशवाहा को सिरे से खारिज कर रहे हैं। और एक तरफ हम लगातार आपको खबरों के माध्यम से बता रहे हैं कि कैसे आरसीपी सिंह के तमाम समर्थक जो हैं वो उपेंद्र कुशवाहा को जलील करने पर पड़े हैं और लगातार ये कह रहे हैं कि उपेंद्र कुशवाहा हमारे नेता नहीं है। आपको स्पष्ट तौर पे बता दें कि अब नीतीश कुमार के बाद जेडीयू का उत्तराधिकारी कौन होगा, इसको लेकर वर्चस्व छिड़ गया है, क्योंकि ललन सिंह भले ही जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिए गए हों, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि जेडीयू का वोट बैंक जो है वो लव कुश का रहा है, वो लव कुश की राजनीति करते रहे हैं, इसलिए आरसीपी सिंह को ललन सिंह से ज्यादा उपेंद्र कुशवाहा से वर्चस्व की लड़ाई है। और इसलिए आज जब आरसीपी सिंह पटना पहुंचे हैं तो उपेंद्र कुशवाहा ने यह बयान दिया कि उन्हें इस बात की कोई जानकारी नहीं है और एक बड़ा और बयान दिया, जो कोई भी खेमेबाजी कर रहा है उसे नुकसान उठाना पड़ेगा और वो जहानाबाद के लिए निकल पड़े हैं। तो आरसीपी सिंह एक बार दिल्ली से निकलने के बाद जो बयान दिया और एक बार पटना पहुंचकर जो कुछ भी कह रहे हैं कि संगठन के वो नेता रहे हैं और अब जो संगठन में उनके लोग हैं वो खुशी का इजहार कर रहे हैं क्योंकि मंत्री बन चुके हैं, जो साफ बताता है कि आरसीपी सिंह अब फुल एक्शन मोड में है। आप देखते रहें जनता जंक्शन में आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।